नमस्कार, साहित्य सौंदर्य चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम अंतरा भाग दो कक्षा बारहवीं हिंदी इलेक्टिव के लिए एक कविता पढ़ने जा रहे हैं जिसका शीर्षक है एक कम। अब इसका शीर्षक एक कम क्या कहता है, आइए जानेंगे। इससे पहले कवि का एक संक्षिप्त परिचय ले लेते हैं। कवि हैं इसके विष्णु खरे जी। विष्णु खरे जी का जन्म हुआ है छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में और इन्होंने अपनी शिक्षा पूरी की इंदौर क्रिश्चियन कॉलेज से। एमए किया इन्होंने अंग्रेजी में और ये पेशे से पत्रकार रहे हैं। लघु पत्रिका व्यास तथा नवभारत टाइम्स के संपादक के पद पर भी ये कार्य कर चुके हैं। जवाहरलाल नेहरू संग्रहालय में अध्यक्ष भी रह चुके हैं। वर्तमान समय में ये स्वतंत्र लेखन का कार्य कर रहे हैं। अनुवाद के क्षेत्र में इनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। इन्हें कई सारे सम्मानों से सम्मानित भी किया गया है, जिनमें प्रमुख है मैथिली शरण गुप्त सम्मान, रघुवीर सहाय सम्मान तथा दिल्ली साहित्यकार सम्मान। तो आइए पढ़ते हैं कविता एक कम। 1947 के बाद से इतने लोगों को इतने तरीकों से आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील होते देखा है कि अब आगे जब कोई हाथ फैलाता है 25 पैसे, एक चाय या दो रोटी के लिए तो जान लेता हूँ मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है। कवि यहाँ पर कहते हैं कि जब देश आज़ाद नहीं हुआ था तो सबके दिमाग में देश को आज़ाद कराने की चिंता थी। देश हित सर्वोपरि था, अर्थात देश के फायदे के लिए लोग अपनी जान तक कुर्बान करने के लिए तैयार थे। लेकिन जैसे ही देश आज़ाद हुआ, सत्ता हाथ में आई, लोगों के हाथ में ताकत आई, लोगों ने तरीके तरीके से देश को अपने इस्तेमाल किया। आगे कवि कहते हैं, मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है, मानता हुआ कि मैं लाचार हूँ, कंगाल या कोढ़ी, या मैं भला चंगा हूँ और कामचोर और एक मामूली धोखेबाज। तो इस तरह कवि कहते हैं कि वह स्वीकार कर रहा है कि मैं एक मामूली सा भिक्षुक हूँ, मतलब हो सकता है कि मैं नकली चोट का बहाना बनाकर आपसे भिक्षा मांग रहा हूँ, इसलिए मैं मामूली सा धोखेबाज भी हो सकता हूँ, लेकिन देश हित को मैंने जो है, देश को मैंने धोखा नहीं दिया है। तो इस तरह से वह पूरी तरह से आप पर आश्रित है, आपकी भिक्षा पर आश्रित है, लेकिन पूरी तरह तुम्हारे संकोच, लज्जा, परेशानी या गुस्से पर आश्रित। तो इस तरह भिक्षा मांगने वाले के प्रति लोगों का रवैया कभी संकोच का होता है, कभी लज्जा का, कभी परेशानी में भी आ जाते हैं और कभी गुस्से में भी आ जाते हैं। संकोच और लज्जा तब होती है जब आसपास देखने वाले लोग देख रहे होते हैं रेड लाइट पर पैसे दें या ना दें, इस बात का संकोच और कई बार लज्जा का अनुभव लोगों को होता है। तो इस तरह वह भिक्षुक इन सब आपके भावनाओं पर आश्रित है कि आप उसे पैसे दोगे या नहीं दोगे।
तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज्ज और निराकांक्षी, मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से। तो इस तरह मानो वह भिक्षुक कह रहा हो कि तुम्हारे सामने मैं बिल्कुल नंगा, निर्लज्ज और निराकांक्षी हूँ, अर्थात मेरे मन में कोई आकांक्षा, कोई उम्मीद नहीं है कि मैं तुमसे आगे बढ़ जाऊँ या तुम्हारे साथ कोई कंपटीशन करूँ, और मैं निर्लज्ज हूँ, मतलब मुझे कोई शर्म नहीं आती आपसे पैसे मांगने में, क्योंकि मैं ईमानदार तो हूँ, कम से कम कम से कम मैंने देश को कोई नुकसान तो नहीं पहुँचाया। तो यहाँ पर वह कहता है मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से, अर्थात जिस प्रतिस्पर्धा में आज ये पूरी दुनिया दौड़ रही है, हर भाई अपने भाई से खुद को अमीर दिखाना चाहता है, हर मित्र अपने दूसरे मित्र से खुद को अमीर दिखाना चाहता है, तो एक प्रतिस्पर्धा में पूरी दुनिया भाग रही है। मानो वह भिक्षुक कह रहा हो कि इस प्रतिस्पर्धा में मैं शामिल नहीं हूँ, तो मैं एक साधारण सा मामूली सा व्यक्ति हूँ, भिक्षुक हूँ। मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से, होड़ मतलब कंपटीशन। मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं। मुझे कुछ देकर या ना देकर भी तुम कम से कम एक आदमी से तो निश्चिंत रह सकते हो। आगे मानो वह भिक्षुक कह रहा हो कि आज जो प्रतिस्पर्धा में सब लोग भाग रहे हैं, कम से कम तुम्हें मुझसे चिंता करने की ज़रूरत नहीं, मैं तुमसे आगे बढ़ने की कोई इच्छा अपने मन में नहीं रखता और ना ही मैं देश को अपने हित में इस्तेमाल करता हूँ, इसलिए तुम्हें मुझसे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम आगे हो और हमेशा आगे ही रहोगे। तो इस प्रतिस्पर्धा के युग पर कवि ने यहाँ पर प्रश्न उठाया है कि हम कौन सी दौड़ में दौड़ रहे हैं। खुद को आगे दिखाने की, खुद को अमीर दिखाने की, खुद को ऊंचा दिखाने की जो दौड़ दौड़ है, उसी का जिक्र यहाँ हुआ है। और कवि ने एक भिक्षुक के प्रति संवेदना व्यक्त की है कि वह कम से कम ईमानदार तो है। तो उम्मीद करती हूँ कविता आपको समझ में आ गई होगी। अगली कविता में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय और नमस्ते।